हेलो दोस्तों, आप लोगों का मेरे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। क्योंकि सर्दियों का मौसम आ चुका है और सर्दियाँ सबको अच्छी लगती है, ठंड का दिन सबको अच्छा लगता है। तो हम आज एक नया चीज़ मसाला गुड़ के बारे में बताने जा रही हूँ और बनाएंगे भी। तो चलिए शुरुआत करते हैं। सबसे पहले हमको मूंगफली, कुछ बादाम और गुड़। गुड़ को आप अंदाज से ले सकते हैं। मैं फ़िलहाल आधा किलो गुड़ ले रही हूँ और उसको चाकू से छोटे छोटे टुकड़ों में काट ले रही हूँ। इसी प्रकार से हमको पूरे गुड़ को कर लेना है। और सर्दियों के दिन में तो गुड़ खाना ही चाहिए सबको। और गुड़ का नाम ही, यानी जो गुड़ मसाला बनाएंगे वो पूरे गुड़ से ही संबंधित रहेगा, यानी उसमें गुड़ ही गुड़ रहेंगे कहना चाहिए। ये देखिए गुड़ को इस प्रकार से कटिंग कर लिए हैं छोटे टुकड़ों में। और ये गुड़ जो है बहुत ही गुणकारी होता है और सभी को खाना चाहिए, क्योंकि ठंडी में हमको ऐसी चीज़ खाना चाहिए जो जिसका तासीर गर्म हो। तो सबसे पहले हम मूंगफली को भून लेते हैं, हल्का सा रोस्ट कर लेते हैं और मूंगफली को अच्छे से भुनना है। और ये बहुत ही जल्दी बन जाता है और बहुत ही टेस्टी लगता है। ये देखिए छिलका निकाल के देख रही हो, अभी अच्छी तरह से नहीं निकल पाया है, इसलिए इसको थोड़ा सा और समय लगेगा भुनने में। और इसको धीमे आंच में ही करेंगे, यानी बोलेंगे लो टू मीडियम आंच रखेंगे, बहुत ज़्यादा आंच तेज़ नहीं रखेंगे। तो इसको ये देखिए भुना गया है और इसको एक प्लेट में निकाल के अलग कर रही हूँ ठंडा होने के लिए। और छिलका निकाल के देख रही हूँ, छिलका निकल रहा है। अब हम बादाम को, एक कटोरी बादाम को भुनेंगे, इसको भी हम हल्का सा रोस्ट कर लेंगे। और बादाम हो गया, मूंगफली हो गया, ये सब बहुत ही पौष्टिक देने वाली सब चीज़ें हैं। और ठंडी में तो बादाम सब खाना चाहिए, इससे हेल्थ भी अच्छा रहता है, मेंटेन बोलना चाहिए। ये देखिए बादाम भी आपका रोस्ट हो गया, इसको भी हम एक प्लेट में निकाल के अलग कर लेते हैं ठंडा होने के लिए।
और अब हम लेते हैं काजू एक कटोरी। काजू को भी हल्का सा रोस्ट कर लेंगे। काजू तो सबका फेवरेट है, लोग तो काजू कच्चा ही खा लेते हैं। इसको हल्का सा अगर हम रोस्ट कर लेंगे तो इसका टेस्ट और बढ़ जाता है। आप चाहे तो इसमें कितना भी मसाला डाल सकते हैं जो आपको पसंद है, और जो नहीं पसंद उसको हटा भी सकते हैं। वैसे तो इसमें मैं आप काजू हो गया, पिस्ता हो गया, तरबूज का बीज हो गया, सबको हम हल्का हल्का रोस्ट करके डाल सकते हैं। देखिए काजू भी रोस्ट हो गया है। इसको भी एक प्लेट में निकाल के ठंडा होने के लिए मैं अलग रख, अलग से रख दे रही हूँ। और ये काजू तो लोग मैं रोस्ट करते जा रही हूँ और लोग मांगते जा रहे हैं, घर में खाते जा रहे हैं। अब हम क्या करेंगे, नारियल जो होता है, सूखा नारियल, उसको कद्दूकस कर ली हूँ। कद्दूकस करने के बाद उसको भी हल्का सा हम रोस्ट कर रहे हैं। इसको हम हल्का सा करेंगे, आंच को बहुत ही धीमा रखेंगे और हल्का सा लाल होने तक हम इसको रोस्ट करेंगे। ये सब जल्दी जल्दी रोस्ट हो जाता है, ज़्यादा समय नहीं लगता है। और ये सब मसाले को मिलाने से जो बनता है मसाला गुड़, वो बहुत ही टेस्टी होता है। वैसे तो उसको सभी को रोज़ खाना चाहिए, प्राय एक पीस तो खाना ही चाहिए। अब हम क्या करेंगे, ये बादाम को जो भुने थे उसको हम मिक्सी में पीस लेंगे हल्का सा। ये देखिए पाउडर बना लिए। इसी प्रकार से हम क्या करेंगे, जो मूंगफली है उसका छिलका उतार लिए, जितना छिलका उतरा उसको उतारे, और जो बचा है उसको भी हम क्या करेंगे, मिक्सी में दरदरा पीसेंगे। इसको बहुत पाउडर नहीं बनाइएगा, दरदरा करिएगा। ये देखिए जिस प्रकार से मैं कर रही हूँ। और अब हम जो गुड़ को बारीक बारीक कटिंग किए थे उसको हम कढ़ाई में लेकर या नॉन स्टिक जो भी फ्राई पैन है उसमें हम क्या करेंगे, इसको भी हम धीमे आंच में पकाएंगे। ये बहुत जल्दी गलने लगता है, आंच को बिल्कुल तेज़ नहीं रखिएगा। थोड़ा देर चलाने के बाद ये देखिए पिघलना शुरू हो गया, मेल्ट होना शुरू हो गया है। ये पूरी तरह से मेल्ट हो जाएगा। इसको चलाते रहिए, नहीं तो चिपकना शुरू हो जाता है। ये देखिए पूरा मेल्ट हो गया। अब हम इस मेल्ट होने के बाद जितना हम काजू हो गया, बादाम हो गया, नारियल हो गया, ये सबको इसमें हम क्या करेंगे, मिलाते जाएंगे और चम्मच की सहायता से चलाते भी जाएंगे। ये देखिए फल्ली दाना जो अपन दरदरा पीसे हैं उसको मिला रही हूँ। और ये बादाम है, और चलाते भी जाएँगे बीच बीच में। पूरे को अच्छी तरह से मिला लेना है और गैस का जो फ्लेम है उसको आप बंद कर सकते हैं। जब भी आपको लगे कि थोड़ा सा सूख रहा है तो आप हल्का सा इसमें लो फ्लेम में इसको एक दो सेकंड के लिए गर्म भी कर सकते हैं। आप इलायची पाउडर टेस्ट के लिए और ये काली मिर्च है, उसका पाउडर आधा चम्मच ले लीजिएगा। और ये सौंठ का पाउडर है, मार्केट में मिलता है, उसको भी आप आधा चम्मच ले सकते हैं। मसाला क्या है आप अपने हिसाब से मिला सकते हैं। ये देखिए पूरा अच्छी तरह से मिला लिए हैं। मिलाने के बाद एक प्लेट में मैं तेल लगा के पहले से रखी थी, उसमें हम इसको फैला लिए। ये देखिए चम्मच की सहायता से। और मैं आपको बताई ना, बहुत ही जल्दी बनता है और ये इतना टेस्टी लगता है कि मैं आपको क्या बताऊँ। मैं हर ठंडी आते ही इसको ज़रूर बनाती हूँ और घर के सभी सदस्यों को ज़रूर खाने को देती हूँ। और इसको जब ये थोड़ा सा गर्म रहे तभी आपको कांचू चाकू से क्या करना है, कट लगा लेना है। क्या होता है कि ये इसमें कट लगाने से जब ये ठंडा होगा तो आसानी से ये टुकड़ों में टूट जाएगा। अगर आप जब ये ठंडा होने के बाद करिएगा तो नहीं टूट पाता। तो मैं हल्का सा देखिए कट लगा रही हूँ चाकू की सहायता से। आप जो भी शेप देना चाहे दे सकते हैं। मैं बहुत ही छोटा छोटा पीस कर रही हूँ और ये बनकर तैयार हो गया। आपको मेरा वीडियो कैसा लगा और मेरा बनाने का तरीका कैसा लगा ज़रूर बताइएगा कमेंट करके। और ये देखिए, अब इसको ठंडा होने के लिए रख देना है। ये पंद्रह बीस मिनट में ठंडा हो जाता है। ये देखिए इसके टुकड़े बन के टुकड़े बन के तैयार हो गया है। बहुत ही सुंदर दिख रहा है और खाने में तो इतना टेस्टी है कि मैं आपको क्या बताऊँ। इसके सामने मिठाई भी फीका पड़ जाए। आज वैसे भी आजकल लोग डायबिटीज़ वाले बहुत ज़्यादा हो गए हैं, तो उन लोगों को भी ये गुड़ मसाला खाना ही चाहिए, क्योंकि इससे मिठास जो होता है वो नेचुरल रहता है और बहुत ही अच्छा लगता है। ये देखिए बन के तैयार। और मैं प्लेट में इस प्रकार से पूरे को निकाल ली हूँ। और ये रहा मसाला गुड़। इसको हम लोग मसाले का गुड़ भी बोल सकते हैं या गुड़ का मसाला भी बोल सकते हैं, तो आप कुछ भी। और खाने में तो बहुत ही टेस्टी लग रहा है। तो आप लोगों को ये कैसा लगा टेस्ट करके बताइएगा और ट्राई भी करिएगा। और मेरा वीडियो देखने के लिए और बहुत कीमती समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you. फिर हम मिलते हैं बहुत ही जल्दी नेक्स्ट वीडियो में कुछ नए अंदाज़ के साथ, कुछ नए पकवान के साथ। तब तक के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.